छल प्रपंच झूठ फरेब के बलबूते हिंदुस्तान से खुद की आज़ादी हड़पने के एक साल बाद ही जिस पाकिस्तान ने फौजी हमला करके Balochistan को जबरिया कब्जा लिया था, वही Balochistan पाकिस्तान के लिए 69-70 साल से बवाले जान बना हुआ है। कह सकता हूं कि आज के podcast में मैं जिक्र कर रहा हूं पाकिस्तान की Balochistan को जबरिया अपनी बगल में दबाकर रखने की उस खूनी चाहत की, जो पाकिस्तान को न जीने दे रही है न ही मरने दे रही है। तो भी शायद मैं गलत नहीं होऊंगा। आज मैं और आप बेबाक बात करेंगे ऐसे बेबस Balochistan में बना डाली गई निर्वासित सरकार के मुद्दे पर, और दो टूक जिक्र करूंगा इस निर्वासित सरकार के मुखिया बनी हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की कट्टर समर्थक मुस्लिम महिला की बेबाक मुंहजबानी की, जिसे निर्वासित सरकार का मुखिया बना डाले जाने के बाद हिंदुस्तान के कट्टर दुश्मन पड़ोसी देश पाकिस्तानी हुक्मरानों के पेट में बेचैनी के आलम में शुरू हुई पानी की गुड़गुड़ाहट की। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं संजीव चौहान और इस वक्त आप मेरे साथ सुन रहे हैं TV9 digital channel पर अपना मनपसंद प्रोग्राम podcast. मतलब Balochistan में निर्वासित सरकार बनाए जाने की खबरों के भीतर की खबर का आज मैं यहां कर रहा हूं पोस्टमार्टम। मोदी को अपनी जिंदगी का सबसे उम्दा या कहिए पसंदीदा नेता मानने वाली और निर्वासित सरकार की सर्वे सर्वा यानी मुखिया बनाई गई बलोच मुस्लिम महिला हैं प्रोफेसर Naela Quadri Baloch. Balochistan के प्रति हिंदुस्तानी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की नीतियों की कायल और कई साल से कनाडा में निर्वासित जीवन जी रही नायला कादरी आखिर हैं कौन, जिनको Balochistan की निर्वासित सरकार का मुखिया बनाए जाने की खबरों ने पाकिस्तानी हुकूमत और वहां के हुक्मरानों की नींद उड़ा रखी है। podcast के श्रोताओं को इस कड़ी की शुरुआत में ही सबसे पहले यह भी बताना जरूरी समझता हूं। दरअसल दोस्तों, प्रोफेसर Naela Quadri Baloch भारत की घोर समर्थक महिला बलोच नेता हैं, जो हिंदुस्तान के मौजूदा वजीर आजम नरेंद्र मोदी की विदेश नीति और कूटनीति की कायल हैं, विशेषकर Balochistan को लेकर। अपनी जवानी और आंखों में पल रहे अपने हसीन सपनों को अपनी आने वाली पीढ़ियों की खुशियों की खातिर होम कर देने वाली, Balochistan को पाकिस्तान की बेड़ियों से मुक्त कराने की जिद पर आमादा ऐसी दिलेर और मर्दाना जिगर वाली मुस्लिम बलोच महिला नेता नायला कादरी कई साल से कनाडा में निर्वासित जीवन जी रही हैं। भारत की विदेश, सामरिक, वैश्विक और कूटनीति की घोर समर्थक Balochistan को पाकिस्तान के जाल से निकालने की आड़ पर अड़ी बैठी जीवट की ऐसी मजबूत नायला कादरी बलोच ने सन 2016 में तो यहां तक बेखौफ बेबाक बयानी कर डाली थी कि अगर हिंदुस्तानी वजीर आजम नरेंद्र मोदी पाकिस्तान के गैर कानूनी शिकंजे से Balochistan को रिहाई दिलवाते हैं तो Balochistan की सरजमी पर सबसे पहले नायला कादरी हिंदुस्तानी वजीर आजम नरेंद्र मोदी की Balochistan में मूर्ति स्थापित करवाएंगी।
यह उस Balochistan की किसी महिला की बेबाक मुंहजबानी है जिस Balochistan की जमीन पर हर 10 कदम बाद पाकिस्तानी फौज सिर्फ इस खातिर डटी रहती है कि कब Balochistan में कोई हिंदुस्तान की खैर ख्वाही या तारीफ और पाकिस्तान की बुराई में जुबान खोले, उसी वक्त उस बलूचिस्तानी को पाकिस्तानी फौज गोलियों से भून डाले। यह उस Balochistan की किसी महिला की मुंहजबानी है जहां पाकिस्तान की फौज अब तक न मालूम कितने बेकसूर बलूचिस्तानी नागरिकों को, जिनमें युवा, बच्चे, वृद्ध, लड़कियां, महिलाएं सब शामिल हैं, को जिंदा ही एक ही कब्र में 100-100 को दफना चुकी है। इतना ही नहीं, पाकिस्तान और उसके हुक्मरानों को पानी पी पी कर कोसने वाली दबंग बलोच महिला नेता नायला कादरी के मुताबिक दुनिया में पाकिस्तानी एक वो नापाक मुल्क है जहां मदरसों में इंसानों को पहले धर्म के नाम पर पागल किया जाता है, उसके बाद उनके हाथों में AK-47 और AK-56 rifle, बम, बंदूकें देकर उन्हें बेगुनाहों का खून करने के लिए गली कूचों में जबरिया धकिया दिया जाता है। ऐसे मजबूत जीवट वाली बलोच मुस्लिम महिला नेता नायला कादरी के एक खत के हवाले से आ रही खबरों की माने तो पाकिस्तान के अवैध कब्जे वाले प्रांत Balochistan की स्वतंत्रता के लिए आंदोलन चलाने वाले नेताओं ने 21 मार्च 2022 को अपनी निर्वासित सरकार का गठन कर डाला है और इस निर्वासित सरकार का मुखिया बनाई गई हैं खुद कनाडा में निर्वासित जीवन बिता रही इन्हीं कद्दावर बलोच महिला नेता प्रोफेसर नायला कादरी को। खुद जारी अपने बयान में नायला कादरी ने माना है कि वे इस निर्वासित बलोच सरकार की मुखिया होंगी। निर्वासित सरकार की स्थापना यूरोप के किसी देश में की गई है, लेकिन सुरक्षा कारणों का हवाला देकर नायला कादरी ने उस देश और लोकेशन का नाम खोलने से साफ इनकार कर दिया है। बलोच महिला नेता नायला कादरी सभी बलोच दलों, समूहों और फोरमों में से भी संपर्क करने में जुटी हैं ताकि वे सब नायला कादरी के नेतृत्व वाली इस निर्वासित सरकार का समर्थन खुलकर कर सकें और लोकतांत्रिक सिद्धांतों पर सरकार को चलाने में मदद मिल सके। बकौल नायला कादिर, Balochistan में उपनिषेधवाद को तभी रोका जा सकता है जब तीनों क्षेत्रों में रह रहे 4 करोड़ बलोचों को एकजुट किया जा सके। उनका दावा तो यहां तक है कि उन्हें अफगानिस्तान में रह रहे बलोच संगठनों और ईरान के पश्चिमी Balochistan का समर्थन हासिल है। इसी के साथ खबरें यह भी आने लगी हैं कि Balochistan की स्वतंत्रता के लिए आंदोलन चला रहे बलोच लिबरेशन आर्मी यानी BLA के हथियारबंद लड़ाकों ने पाकिस्तानी सेना के ऊपर हमले भी तेज कर दिए हैं। BLA ने मिलिट्री इंटेलिजेंस यानी MI और पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी इंटर सर्विस इंटेलिजेंस यानी ISI के कई दफ्तरों पर भी रॉकेट दागे हैं। Balochistan में निर्वासित सरकार के गठन के बाद से ही पाकिस्तानी हुक्मरानों की नींद उड़ाती खबरों के बीच 18 अप्रैल सन 2022 को तैयार की गई podcast की इस कड़ी में इस वक्त मेरे यानी अपने दोस्त संजीव चौहान के साथ बने हुए TV9 digital channel के श्रोताओं को बताना यह भी जरूरी समझता हूं कि Balochistan कालांतर से ही चीन और पाकिस्तान के हिंदुस्तान विरोधी नीतियों की खुलकर खिलाफत करता रहा है। बलूचिस्तानी हमेशा से चीन और पाकिस्तान को आतंकवाद का कॉरिडोर बताते रहे हैं। बेबाक बेखौफ बलूचिस्तानी महिला नेता नायला कादरी तो यहां तक खुलेआम बयान करती हैं कि पाकिस्तान हो या श्रीलंका या फिर नेपाल अथवा अफगानिस्तान, जिस जिस देश में चीन ने अपने आड़े तिरछे पांव ले जाकर पटके या रगड़े, उसी देश का बंटाधार या कहिए बेड़ा गर्क हो गया है। Balochistan को कभी भी गुलाम न मानकर हमेशा आजाद मानने वाली नायला बलोच दो टूक कहती हैं कि Balochistan पाकिस्तान के शिकंजे से बाहर निकलना तो चाहता है। हम तो उस वक्त भी आजाद ही थे जब पाकिस्तान झूठ फरेब की बैसाखियों पर घिसटता हुआ हिंदुस्तान से अलग हुआ था। अगर हम यानी Balochistan पहले से किसी देश का गुलाम होता तो फिर खुद हिंदुस्तान से अलग होने के एक साल बाद ही पाकिस्तानी फौज Balochistan पर हमला करके उसे जबरदस्ती अपने शिकंजे में आखिर क्यों कसती। पाकिस्तानी फौज को आदमखोर मानने वाली बलोच की कद्दावर महिला नेता नायला कादरी की एक बेबाक बयानी के मुताबिक इंसानियत की बात बहुत दूर की है। जो इंसानों को इज्जत लूटने के बाद उन्हें मारकर जिंदा खा जाते हैं, ऐसे पाकिस्तानी आर्मी के जवान अफसर मानव अंगों की तस्करी करते हैं। Balochistan में पाकिस्तानी झंडा नहीं फहराया जाता है। हम भारत से अपनी आजादी की भीख नहीं मांग रहे। भारत को अगर आतंकवाद से अपनी जान छुड़ानी है, पाकिस्तान को उसकी औकात बतानी है, तो पाकिस्तान के शिकंजे से Balochistan तो भारत को आजाद कराना ही होगा, क्योंकि बलोची भारत को मध्य एशिया में इज्जत के साथ पांव रखने के लिए सुरक्षित और छोटा रास्ता मुहैया करा सकता है, ना कि चीन या फिर पाकिस्तान। Podcast में आज बस इतना ही। अगली कड़ी सुनने के लिए TV9 digital channel को सब्सक्राइब करके कमेंट बॉक्स में अपने मन की बात बयान करना मत भूल जाइएगा। इसी के साथ अब मुझे यानी अपने दोस्त संजीव चौहान को दीजिए इजाजत। मेरे लौट कर आने का कीजिए इंतजार। तब तक के लिए नमस्कार।